अब मैं राजीव रंजन आपकी तरफ आ रही हूं। आप जनता के बीच रहते हैं और जनता इसे रेवड़ी मानती है या वाकई उनके कल्याण के लिए कुछ सरकारें कर रही हैं, ये आप अच्छी तरह से इसको बता सकते हैं। लेकिन राजीव, क्या संचित और वंचित वर्ग में इसको कैटेगराइज करने से क्या रेवड़ियां कल्याणकारी योजनाएं बन जाती हैं? क्या आज यही एक सत्ता प्राप्ति का एकमात्र शॉर्टकट रह गया है? राजीव।
देखिए, ये संचित वंचित ये सब शब्दों की जादूगरी है और सब राजनीतिक दल अपने अपनी पॉलिसीज़ के हिसाब से राजनीतिक दल काम करते हैं, सरकारें काम करती हैं। जहाँ तक वेलफेयर स्टेट और फ्रीबीज की बात है, कल्याणकारी और फ्री की योजनाओं की बात है, इसको लेकर पिछले साल सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका एक वकील ने दायर की तो उन्होंने तर्क दिया कि डेढ़ सौ लाख करोड़ रुपए का कर्ज केंद्र और राज्य सरकारों पर है और ऐसे में चुनाव के वक्त सारी पार्टियां इस इस तरह का ऐलान करती, ये फ्री देंगे, ये फ्री देंगे, तो कम से कम सुप्रीम कोर्ट को ये तय करना चाहिए, ये दिशा निर्देश देना चाहिए कि राजनीतिक दल अगर ऐसी बातें कर रहे हैं और अगर पार्टियां ऐसी बातें कर रही हैं तो फंड का इंतज़ाम, पैसे का इंतज़ाम कहाँ से कर पाएंगे। एक उस वक्त जब याचिका दायर की गई तो सुप्रीम कोर्ट के जज ने ये बात बड़ी महत्वपूर्ण कही कि ये गंभीर मुद्दा है और ये कैसे तय हो कि ये कल्याणकारी है कि नहीं। जिसको ये मिलता है वो ज़रूरतमंद है और जिस जिस टैक्स पेयर के पैसे से जाता है उसे मुश्किल होती है कि ये पैसा, हमारे टैक्स का पैसा जो है वो फ्री में बांटा जा रहा है, इसको विकास के लिए इस्तेमाल होना चाहिए। तो इसके बड़े तर्क हैं और बड़ी पेचीदा मामला है। जब आप एक तरफ मोदी सरकार की बात कहते हैं, जब आप एक तरफ कहते हैं कि आप दुनिया की सबसे तेज भागने वाली अर्थव्यवस्था है, उसी त, उसी देश में 80 करोड़ लोगों को 5 किलो अनाज आप कोरोना काल में दे रहे थे, उस वक्त जरूरतमंदों को वो 5 किलो अनाज बहुत बड़ी राहत की बात थी। लेकिन आज देश में कोरोना के कोई हालात नहीं है और चुनाव दर चुनाव जब आते जाते हैं वो 5 किलो राशन एक्सटेंड होता जाता है। क्या आज कोई मास्क लगा रहा का, क्या आज कोई सोशल डिस्टेंसिंग है, क्या आज किसी जो लोग नौकरी चाकरी है किसी को कहीं कहीं वर्क फ्रॉम होम कितने लोग कर रहे हैं, आपको पता है कोरोना के क्या हालात है। तो क्या मोदी सरकार वो 5 किलो राशन अभी भी ये मानती है कि देश में 80 करोड़ लोग आ, लोगों के पास खाने का जुगाड़ नहीं है, इसलिए उनके घर राशन दिया जाना चाहिए? दूसरी बात, आप वेलफेयर की बात करते हैं, संचित वंचित की बात करते हैं, अगर आप ट्रेनों में देख लें, जो पटरी वही, डिब्बा वही, खाना वही और किराया 2 गुना हो गया पिछले कुछ साल में, 2 गुना से ज़्यादा हो गया। और दूसरी बात, आप वेलफेयर स्टेट की बात करते हैं, बुजुर्गों के लिए रेलवे में जो रियायत थी वो कुछ सौ करोड़ रुपए उस पर खर्च आते थे, उसको बंद कर दिया गया कि नहीं अब सब्सिडी नहीं दी जाएगी। पहले सब्सिडी छोड़ने की बात की गई आ, आ, आम आदमी के लिए कि आप आप वॉलंटरली गैस सब्सिडी छोड़िए, लोगों ने कुछ ने छोड़ा, जो संचित थे उन्होंने छोड़ा, जो वंचित थे उन्होंने नहीं छोड़ा, लेकिन बाद में उनको वंचित कर दिया गया कि चलिए अब किसी को सब्सिडी नहीं मिलेगी। तो बात ये नहीं है, बात सिर्फ ये है कि पार्टी चाहे कांग्रेस हो, चाहे बीजेपी हो, चाहे आम आदमी पार्टी हो, चाहे जो सी पार्टी हो, जब चुनाव में लड़ती है, चुनाव उतरने में लड़ने के लिए उतरती है, तो उसके पास इस वक्त सफलता का शॉर्टकट यही है कि वो सबसे पहले क्या फ्री देगा इसका ऐलान करना है। अब ये जनता तय करे कि कल्याणकारी क्या है, क्या फ्री है। कोई सरकार, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, अरविंद केजरीवाल दिल्ली के सीएम, यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ, मध्य प्रदेश के सीएम शिवराज सिंह चौहान या विपक्ष के नेता कमलनाथ अगर उनकी सरकार आती है, या सिद्धारमैया, ये जितने मुख्यमंत्री और विपक्ष के लोग ये वायदे करते हैं, ये अपने घर से कोई ले आके नहीं देता, एक हाथ से लेता है दूसरे हाथ से देता है। अगर आप पाँच किलो राशन देते हैं तो दूसरी तरफ आटा चालीस रुपये किलो होता है, पैंतालीस रुपये किलो होता है, पेट्रोल सौ रुपये होता है, डीजल नब्बे रुपये होता है, बिजली की दरें बढ़ती है। योगी आदित्यनाथ ने दूसरी बार आने के बाद अभी नगर निगम के चुनाव, ताजा मैं आपको बताऊं, अभी नगर निगम के चुनाव दो महीने पहले उत्तर प्रदेश में जब होने को थे, योगी आदित्यनाथ ने ऐलान कर दिया कि किसानों को सिंचाई के लिए, ट्यूबवेल के लिए मिलने वाली बिजली के बिल पूरी माफ हो जाएगी, और चुनाव से पहले वादा था कि आधी माफ होगी, उसके फिक्स्ड रेट है, आधी माफ कर दी गई। तो अभी भी, अभी इसी 2023 में जो चुनाव दसवीं और बारहवीं के रिजल्ट आए हैं, लाखों की संख्या में योगी आदित्यनाथ ने ये वायदा किया था और वो लैपटॉप बांटने के लिए जा रहे हैं। अब लैपटॉप रेवड़ी है या कल्याणकारी है, ये तय कर पाना बड़ा मुश्किल है। हाल के दिनों में अरविंद केजरीवाल को निशाने पर लिया जाता है। दक्षिण में तो फ्रीबीज की राजनीति बहुत पहले से है, लेकिन उत्तर भारत में और बहुत दमदार तरीके से इसको अरविंद केजरीवाल ने शुरू किया और इसके बाद सबसे ज़्यादा निशाने पर वही लिए जाते हैं कि अरविंद केजरीवाल ने फ्री बिजली, पानी, महिलाओं को बस सुविधा दे करके एक ओछी राजनीति, एक एक सतही राजनीति, एक शॉर्ट टर्म पॉलिटिक्स की शुरुआत की है और इसी के भरोसे पर वो दो राज्यों में को जीतने में कामयाब हुए। लेकिन अब आप देखिए, ना बीजेपी, ना कांग्रेस, ना कांग्रेस ने तो उत्तर प्रदेश में स्कूटी तक देने का वायदा कर दिया प्रियंका गांधी ने। अब इतने ज़्यादा बड़ा वायदा कर दिया कि मुझे लगता है कि लोगों का एतबार ही नहीं हुआ। आ, इसी तरह से आप हर तरफ देख लीजिए, भारतीय जनता पार्टी अभी मध्य प्रदेश में चुनाव है, अभी सीएम शिवराज सिंह चौहान एक मंच पर इधर से उधर जाते कि आपको सुने, आपने सुना होगा कि राशि बढ़ा दी और बढ़ा देंगे, मतलब आपको हम ज़्यादा से ज़्यादा क्या दे देंगे। एक छोटा सा किस्सा मज़ेदार मैं आपको सुना देता हूँ, मेरे छात्र जीवन का है, लोगों को भी अच्छा लगेगा। एक जौनपुर में एक रोडवेज स्टैंड है। तो हम लोग जब यूनिवर्सिटी के दिनों में घर जाया करते थे तो एक आदमी एक छोटी सी मशीन लेकर के उसमें आता था और वो संतरे में, एक संतरे में वो मशीन लगा करके और संतरे को ऐसा निचोड़ता था कि उससे एक गिलास पूरा का पूरा जूस उस गिलास में आ जाता था। इसी तरह से वो नींबू को भी इतना निचोड़ता था कि आधा गिलास नींबू का रस उस गिलास में आ जाता था। बस में बैठे लोगों को झूठी वो बोलता था, आ रहा हूँ, आ रहा हूँ, पीछे की तरफ इशारा करके। जब तक पीछे वाले ले तब तक आगे वाले दो चार ले लेते थे, जब आगे वाले लेते थे तो पीछे वाले लेते। मैं 25 सालों के बाद गया पूजा, और वो आदमी उसी तरह अभी भी बस में चढ़ करके वो जूस बेच रहा है मशीन, लोग अपने घरों में ले जाते हैं। मैं भी ले, ले करके गया, एक नहीं पांच संतरे आप निचोड़ डालिए, अभी वो गिलास आप घर ले जाके नहीं भर सकते, लेकिन उसकी मशीन बिके जा रही है। जनता यही है, और उसी तरह से ये राजनेता वो मशीन और वो संतरा निचोड़ के दिखा रहे हैं, जनता घर ले जाती है तब उसके समझ में आता है कि वो मशीन क्या है। और आज तक उस आदमी के साथ किसी ने बदतमीजी नहीं, अभी तक लोग इस गलतफहमी में है कि उसका, उसका सही तरीका आप घर पे जाके इस्तेमाल नहीं कर पाते। तो ये, आ, यही हाल है नेताओं का, यही हाल है उनके वायदों का, यही हाल है जनता की आंख पर पड़े पर्दे का।
बिल्कुल, बहुत अच्छा आपने एग्जाम्पल दिया है राजीव। और देखिए उसी में हम सब जी रहे हैं, उन्हीं सब वादों को हम ले भी रहे हैं और अपने घर ले जा भी रहे हैं। वो वादे निभाए जाते हैं, नहीं निभाए जाते, हाल हम सबके सामने है।